तो गाइज रुको जरा, कोई भी वीडियो स्किप मत करना गाइज। अगर आप एक team elite के फैन हो सच्चे तो गाइज इस वीडियो को पूरा देखना गाइज। आखिरकार आपको एक क्वेश्चन होगा, team elite हमारी क्यों नहीं जीत पा रही है एक भी official tournament, मतलब दो तीन पॉइंट से हर बार, मतलब ऐसा नहीं कि team elite टॉप थ्री के नीचे आ रही, टॉप थ्री में आ रही है हर बार फाइनल में, लेकिन ना वो मतलब जो टॉप थ्री है ना वो जीत में कन्वर्ट नहीं कर पा रही team elite. उसके रीज़न क्या है? और साथ ही में गाइज मैंने बोला था पिछले वीडियो में team elite एट tournament जीतेंगी और मेरा प्रिडिक्शन गलत हो गया, उसके ऊपर भी मैं आपको बोलूँगा, उसके ऊपर भी बात करूँगा ऐसा क्यों हुआ। और सब आज team elite के बारे में होने वाला है। ffic हो गया, हमारा प्रो लीग हो गया, ffic season two भी हो गया, फिर भी हमारा team elite आखिरकार क्यों नहीं जीत पाई? हमारी सेकंड आती है हर बार, थर्ड ही आती है, ऐसा क्यों गाइस? उसका पूरा डिटेल मैं आगे वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर करना और साथ ही में Discord भी ज्वाइन कर लेना, उधर हम एक्टिव रहते हैं, उससे उधर आप बात भी कर सकते हो और उधर डेली प्रैक्टिस रूम भी होते हैं, ठीक है गाइस। तो गाइस चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देर के। तो गाइस आपको सवाल होगा यार team elite और आरसीबी का क्या लेना देना, तुमने थंबनेल भाई ऐसा क्यों बनाए? तो गाइस मैं बता दूं हमारे team elite की मतलब आरसीबी जैसी कुछ कंडीशन है, मतलब team elite आरसीबी से थोड़ा अच्छा है, लेकिन आरसीबी की जितनी खराब कंडीशन है उस तरह से ही हो गई। लेकिन हमारी जो team elite है उसका मतलब बंदे भी बहुत तगड़े हैं, सब कुछ तगड़ा है, क्वालिफायर भी अच्छे से खेलती है, मचा देती है पूरा, मतलब कोई कुछ कर नहीं पाता, इतना खेलती है डेंजर। मतलब एक बार खेलना शुरू हो गई तो इनको कोई रोक ही नहीं पाता। आपको पता है हमारे ट्राई सीरीज पता है, अभी प्रो फायर प्रो लीग का जो क्वालिफायर उसमें भी पता है, हमारा फ्री फायर सिटी ओपन का क्वालिफायर उसमें भी आपने देखा यार क्या खेलती टीम, बहुत तगड़ा खेलती, बहुत तगड़ा खेलती। लेकिन सिचुएशन क्या है देखो गाइज, जैसे आरसीबी फाइनल में जाती है और जीत ही नहीं पाई आज तक कभी भी, बहुत बार फाइनल में गई लेकिन जीत नहीं पाई। लेकिन हमारी team elite हर tournament में फाइनल में जाती है, लेकिन आज तक official tournament नहीं जीत पाई, इसलिए हमको और एक tournament का वेट करना पड़ेगा जीतने के लिए, ठीक है। लेकिन मतलब गाइज देखना आप, बस फाइनल जीतने से कुछ नहीं होता गाइज, हमारा परफॉर्मेंस देखना team elite का। हमारे जितने भी बड़े मतलब ऑफिशियल लेवल के tournament हुए, free fire city open, pro league होने दो, हमारा हमारा फ्री फायर अपना ffic वो होने दो, सब में गाइज जितने भी official tournament में आज मैं बता रहा हूँ, आप मेरे को कमेंट करके बताओ ऐसा कौन सा tournament है जिसने जो official tournament है और जिसमें team elite क्वालिफाई नहीं कर पाई और अपना मतलब क्वालिफायर राउंड से ही बाहर हो गए, ऐसा कौन सा tournament है आप बताओ कमेंट करके। ऐसा एक भी tournament नहीं है जिसमें हमारे team elite क्वालिफाई नहीं कर पाई फाइनल के लिए, हमारा official tournament खेल के हर बार फाइनल के लिए क्वालिफाई करती है, उसके साथ हमारी फाइनल में मतलब कभी भी ऐसा नहीं कि टॉप फोर के नीचे आएंगी, हमारी टॉप थ्री में ही रहेंगे हमेशा। जितने भी tournament देख लो आज तक ऑफिशियल, हमेशा टॉप थ्री में ही रही है, ऐसा नहीं टॉप थ्री के नीचे गई, हमेशा टॉप थ्री में कंसिस्टेंसी रखिए आप। बस जीत मत देखो गाइस, कंसिस्टेंसी भी देखो ना आप जी। अगर ऐसा भी नहीं है ना team elite का, एक बार ट्वेल्थ पोजीशन पे आए मर जाती है, मतलब ट्वेल्थ पोजीशन पे एक tournament गवा देती है और एक में विनर बन जाती है, ऐसा नहीं, सभी tournament में कंसिस्टेंसी है। ट्राई सीरीज हो गया हमारा, फ्री फायर सिटी ओपन हो गया हमारा, फ्री फायर प्रो लीग हो गया, जितने भी official tournament में सभी जो फाइनल खेली सभी में मतलब अपना टॉप थ्री के अंदर रही गाइज। इतनी कंसिस्टेंसी कौन सी टीम है अभी इंडिया में बताओ, इतनी कंसिस्टेंसी के साथ खेली है। हालांकि जीती होंगी बहुत सारे टीमें, tournament जीती होंगी, लेकिन गाइज कंसिस्टेंसी देखो ना। अगर मैं बोला था ना, मतलब जो जितने भी tournament हुए ना उसमें बस एक दो पॉइंट से पीछे, मतलब एज हमारे लिए तो मैं मेरे लिए तो team elite चैंपियन है, आपके लिए क्या है, चैंपियन है कि नहीं कमेंट कर कर बता दो। इतना इनका परफॉर्मेंस से मेरे लिए तो वो चैंपियन है, भले वो चैंपियन आज तक ऑफिशियली नहीं नहीं हो पाई, लेकिन गाइज मेरे लिए तो चैंपियन है गाइज, क्योंकि देखो इतना कंसिस्टेंसी और ज़्यादा भी डिफरेंस नहीं, बीस चालीस पॉइंट का डिफरेंस नहीं, एक दो पॉइंट, बस एक दो पॉइंट, और वो आगे आने, आने वाले tournament में team elite वो एक दिन बताएंगी सभी, मतलब जिन उनके जो हेटर्स है उनको एक दिन बताएंगे team elite, team elite क्या चीज़ है और team elite को team elite क्यों कहते हैं, मचा देने वाली team elite, ठीक है। तो team elite कंफर्म, मतलब अब हमको ffic का इंतजार करना पड़ेगा team elite जीतने के लिए, लेकिन हम team elite का सपोर्ट नहीं छोड़ेंगे। जो भी फैंस है ना, अपनी कौन सी भी फेवरेट team elite हो, टीम होने दो, team elite होने दो या कौन सी भी टोटल गेमिंग कौन सी भी होने दो, लेकिन अपने फेवरेट टीम का है ना कभी भी मतलब साथ नहीं छोड़ने का। अगर वो हारती है जीतती है, हारने दो जीतने दो, लेकिन टीम मतलब टीम का साथ कभी नहीं छोड़ना। अपने फेवरेट टीम को हमेशा सपोर्ट करते रहना। अगर सपोर्ट करेंगे तो वो भी आपके लिए अच्छा परफॉर्मेंस करने की कोशिश करेंगे। और team elite मतलब जीत नहीं पाई, लेकिन गाइस टू या थ्री पॉइंट का डिफरेंस था, अगर एक दो किल हो जाते तो team elite विनर बन जाती, लेकिन गाइज मेरे लिए तो विनर ही है team elite, बहुत अच्छा खेली, कुछ गंदा परफॉर्मेंस नहीं दी। जितने भी हमारे कल फ्री फायर सिटी ओपन के छः मैचेस हुए उसमें हर में अच्छा किया, बस लास्ट में थोड़ा गड़बड़ हो गई, उस वजह से थोड़ा दिक्कत आ गया। बाकी जीतने जीतने की मतलब जीतने की कोई ज़रूरत ही नहीं इनको, क्योंकि गाइस जीतने जैसा ही उनका परफॉर्मेंस था, जीतने से भी ऊपर का परफॉर्मेंस था।
तो गाइस जो मैंने पिछले वीडियो में बोला था हमारे team elite FF से वो जीतेंगी कंफर्म, तो गाइस मैंने 99% बोला था, ना कि 100, नहीं तो आप गलत समझो लगेंगे। मैंने एक परसेंट छोड़ा था और team elite का परफॉर्मेंस भी 99% था, क्योंकि देखो गाइस हमारा team elite ज़्यादा पॉइंट से नहीं, मतलब दो तीन पॉइंट से शायद team elite हमारी टेबल टॉपर से चुक गई, टेबल टॉपर से चुक गई, नहीं तो हमारी team elite सीधा विनर बन जाती है। अगर विनर नहीं बनी फिर भी वो मतलब जो फैंस है उनके लिए विनर ही होंगी, क्योंकि गाइस उन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया, ना कि ख़राब किया। वो भले ही जीतने दा ना दो, अगर जीतती तो अच्छा ही लगता बहुत, और नहीं जीती तो भी हमको अच्छा ही लग रहा है। हमको मतलब जो फैंस है सभी को, मैं भी उनका फैन ही हूँ, इस वजह से हमको ठीक है गाइस। और जीत नहीं पाने का रीज़न कुछ होता है गाइस, हो जाती है प्रॉब्लम फाइनल में। अब team elite team elite है, वो सुधारेंगी ज़रूर अपना कोशिश करेंगे ffic में अगले वर्ल्ड सीरीज़ खेलना है तो टॉप टू में आना ही पड़ेगा उनको, ठीक है। तो अच्छा परफॉर्मेंस करेंगी team elite. तो गाइज वीडियो कैसी लगी कमेंट कर कर ज़रूर बताना, वीडियो अच्छी लगी हो होंगी तो यार सब्सक्राइब कर दो यार, वीडियो को लाइक कर दो। तो चलो गाइज बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।